Hello student, welcome back on Success Plus Academy. तो आज अपनी क्वेश्चन सीरीज में हाइड्रोलॉजी का जो टॉपिक है that is evaporation. हम Evaporation के कुछ प्रीवियस ईयर में या प्रीवियस एग्जाम में पूछे हुए क्वेश्चन और इसके अलावा कुछ और इम्पोर्टेंट जो क्वेश्चन है सारे के सारे कवर करने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए चलते हैं। पहला क्वेश्चन है आपके पास, पढ़ें इसको, evaporation loss are depend upon. ये क्वेश्चन आपका पूछा हुआ है R R B J E two thousand nineteen में। देखें Evaporation लॉस जो होते हैं वो किस किस चीज़ पे डिपेंड करते हैं। आपको ऑप्शन दिए हुए हैं यहाँ पे, nature of precipitation and type of vegetation बिल्कुल करता है भाई साहब, ठीक है, आपको पता ही होगा, क्लियर है। और दूसरा देखिए यहाँ पे option B humidity and wind velocity, इस पे भी करता है। थर्ड है आपके पास area of water surface and depth, इस पे भी करता है। तो आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे, ऑल ऑफ the above, ठीक है। तो ऑप्शन डी इसका क्या हो जाएगा आपके पास, आंसर हो जाएगा, ठीक। ये जो आपके पास फैक्टर हैं जिन जिन पे Evaporation डिपेंड करता है, ये मैंने आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर रखे हैं, आप हाइड्रोलॉजी की जाके वहाँ पे वीडियो देख सकते हैं। क्लियर। क्वेश्चन नंबर दो देखते हैं क्या बोल रहा है आपसे, calculate the evaporation in M M of a pond if the pan evaporation is forty five mm and pan coefficient is zero point seven zero. तो आपको यहाँ पे देखिए पेन Evaporation दे रखा है, इसके अलावा आपको यहाँ पे पेन कोफिशिएंट दे रखा है और आपसे पूछा क्या है, जो हमारी वाटर बॉडी है पॉन्ड, उसका एक्चुअल Evaporation कितना है, ठीक है। तो देखो एक्चुअल Evaporation का जो फॉर्मूला होता है वो होता है आपके पास pan evaporation into pan coefficient into pan coefficient. आपको दे रखी है, दोनों चीजें दे रखी है यहाँ पे। पेन Evaporation कितना है आपके पास पैंतालीस एम एम है और जो पेन कोफिशिएंट है वो कितना है आपके पास जीरो पॉइंट सेवन जीरो है। इसको आप सॉल्व करोगे तो आपके पास आ जाएगा thirty one point five M M answer. Clear, option number B इसका आंसर हो जाएगा। क्लियर, आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री। ये आपसे क्या बोल रहा है, देखिए यहाँ पे, Mayer formula is an empirical formula used to determine. तो आप सभी को पता है कि जो मेयर इक्वेशन होती है वो Evaporation लॉस फाइंड आउट करने के लिए यूज की जाती है, ठीक है। Evaporation लॉस फाइंड आउट करने के दो तरीके होते हैं आपके पास, दो मेथड होते हैं। एक होते हैं आपके पास पेन मेथड, एक होते हैं आपके पास पेन मेथड जिसमें चार अलग अलग टाइप के पेन यूज किए जाते हैं, ठीक है। एक यू एस पेन होता है, एक आपके पास कोलोराडो संकन पेन होता है, एक होता है आपके पास I S standard pen. इसके अलावा आपके पास एम्पिरिकल फॉर्मूले होते हैं जिनमें आपके पास मेयर इक्वेशन होती है और हार्फर इक्वेशन आपके पास होती है। तो ये होती हैं सारी की सारी आपके पास method evaporation loss find out करने के। क्लियर है। तो क्वेश्चन नंबर तीन का आंसर क्या हो जाएगा आपके पास, option number B. Clear. Next question है आपका question number four, humidity refers to the. अब आप सभी को ये चीज़ पता होगी कि ह्यूमिडिटी क्या होती है। ह्यूमिडिटी क्या होती है कि जो हमारे आसपास की एयर है, जो हमारे एटमॉस्फेयर में एयर है, उस एयर में कितने परसेंटेज वाटर वेपर है, उसी को क्या बोलते हैं अपन, उसी को ह्यूमिडिटी बोलते हैं, ठीक है। तो आप देखें इसके ऑप्शन, वॉल्यूम ऑफ एयर नहीं, Water vapour in air, clear है। तो ये क्या है आपका बताएगा, किसको बताएगा, ह्यूमिडिटी को बताएगा। क्लियर है। तो क्वेश्चन नंबर फोर का जो आपके पास आंसर होने वाला है वो क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी। क्लियर। और ये जो क्वेश्चन है ये दो बार पूछा जा चुका है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए अगला क्वेश्चन है आपके पास क्वेश्चन नंबर फाइव। ये क्या बोल रहा है आपसे, relative humidity is a ratio of actual vapour pressure to saturated vapour pressure at. देखो इसको समझते हैं पहले। रिलेटिव ह्यूमिडिटी का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है आपके पास, actual vapour pressure divide by saturated vapour sorry vapour pressure, ठीक है ना। और आपको एक और चीज पता होगी कि जो वेपर का फॉर्मेशन होता है अपने पास वाटर बॉडीज में वो किसकी वजह से होता है, हीट की वजह से होता है। और अगर दूसरे वर्ड में मैं इसको बोलना चाहूँ तो किसकी वजह से होता है, टेम्परेचर की वजह से होता है, ठीक है। तो अगर एक्चुअल वेपर प्रेशर और सैचुरेशन वेपर प्रेशर को मैं अलग अलग टेम्परेचर पे ले लूं तो ऑब्वियस सी बात है इनमें जो वेपर की परसेंटेज है वो क्या हो जाएगी, अलग हो जाएगी, क्योंकि जितना ज़्यादा टेम्परेचर बढ़ेगा उतनी ही क्या होगी आपके पास, वेपर लिबरेट होगी, ठीक है। तो इन दोनों टर्म को, जो एक्चुअल वेपर प्रेशर और सैचुरेशन वेपर प्रेशर वाली टर्म है, इनको क्या करना पड़ता है, मुझे सेम टेम्परेचर पे लेना पड़ता है, ठीक है। क्लियर है। तो आपके पास ऑप्शन कौन सा हो जाएगा यहाँ पे, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। क्लियर। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, अच्छा क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सिक्स। ये क्या बोल रहा है आपसे, which of the following instrument is use to measuring the amount of humidity in atmosphere. तो आपसे यहाँ पे पूछा है कि एटमॉस्फेयर में जो ह्यूमिडिटी होती है उसको मेजर करने के लिए कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज किया जाता है। तो याद रखना that is hygrometer. Clear है। हाइड्रोमीटर कोई इंस्ट्रूमेंट नहीं होता। एनीमोमीटर जो होता है आपके पास वो wind velocity wind velocity and direction को मेजर करने में यूज आता है। क्लियर। हाइड्रोमीटर जो होता है आपके पास वो यूज आता है आपका स्पेसिफिक ग्रेविटी को मेजर करने के लिए। क्लियर। और हाइग्रोमीटर जो होता है आपके पास वो किसमें यूज आता है, ह्यूमिडिटी को मेजर करने के लिए। क्लियर है। याद रखना ये बाकी वाले जो इंस्ट्रूमेंट है इनका भी याद रखना, क्योंकि ये भी आ सकते हैं, इन पे भी क्वेश्चन बन सकता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सात, Evaporation is measured by. आपसे ऑप्शन यहाँ पे दिए हुए हैं एन ओपन पेन, ये पेन नहीं है ये पेन है यहाँ पे, है ना, P A N. Clear. Second है आपके पास लेसीमीटर, थर्ड है आपके पास इनफिल्ट्रोमीटर और डी है आपके पास न्यूट्रॉन ट्यूब। अब आपको सारी की सारी चीज़ें यहाँ पे पता है। देखो इनफिल्ट्रोमीटर जो होता है वो किसको मेजर करने में काम आता है, ये मेजर करता है अपना इनफिल्ट्रेशन को, ठीक है। लेसीमीटर जो होता है वो मेजर करता है आपका इवेपो ट्रांसपीरेशन को, ठीक है। और जो ओपन पेन होता है जिसे अपन दूसरी वर्ड में या दूसरी टर्म में बोलते हैं इवेपोरीमीटर, इसे एक और नाम दिया जाता है, क्या बोलते हैं इसे, इवेपोरीमीटर। और ये जो होता है किसको मेजर करने में काम आता है, ये काम आता है Evaporation को मेजर करने में, ठीक है, क्लियर। और जो इवेपोरीमीटर होते हैं या अपने पास ओपन पेन होते हैं वो जनरली तीन टाइप के यूज लिए जाते हैं। एक होता है आपके पास यू एस स्टैंडर्ड पेन, दूसरा होता है आपके पास कोलोराडो संकन पेन और तीसरा होता है आपके पास इंडियन स्टैंडर्ड पेन, ठीक है। इंडिया में अगर बात करें तो इंडिया में I S pen use किया जाता है। क्लियर, ये बात हो गई। क्वेश्चन नंबर सात का आंसर हो जाएगा आपके पास ए, इसका आंसर हो जाएगा आपके पास ए। क्वेश्चन नंबर आठ देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है, under the same conditions which of the following shape will give the highest rate of evaporation. आपको यहाँ पे अलग अलग कंडीशन दी हुई है, उनमें क्या बोला है आपसे कि कौन से केस में मेरे पास Evaporation की जो रेट है वो सबसे ज़्यादा होगी। देखते हैं इसके बारे में। आपको यहाँ पे ऑप्शन ए दिया हुआ है convex water surface, option B दिया हुआ है फ्लैट वाटर सरफेस और सी दिया हुआ है कॉनकेव वाटर सरफेस। तो एक बार मैं ड्रॉ करता हूँ इन चीज़ों को। देखो इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट तक मेरी कोई वाटर बॉडी है, मैं पहला मानता हूँ कि इसकी शेप है मेरे पास कॉनकेव इस टाइप की, ठीक है, ये हो गई मेरे पास कॉनकेव शेप, ठीक है। दूसरी मैंने माना सेकंड केस में ये है मेरे पास फ्लैट शेप, ठीक है, और थर्ड मैंने माना मेरे पास ये है एक तरह से कॉनकेव शेप, ठीक है। ऊपर ऊपर वाली कौन सी हो गई आपके पास, कॉन्वेक्स शेप हो गई, बीच वाली हो गई आपके पास फ्लैट शेप और थर्ड वाली हो गई आपके पास कॉनकेव शेप। अब अगर आप यहाँ पे देखें तो कॉन्वेक्स शेप जो है उसका जो ओपन एरिया है वो सबसे ज़्यादा है, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हैं जो ओपन एरिया है कॉन्वेक्स शेप का वो सबसे ज़्यादा है, क्लियर। और दूसरी बात यह है कि जो अपनी अर्थ की सरफेस है या अर्थ की जो पोजीशन है, जिस तरीके से अर्थ अपनी बनी हुई है, क्या है एक तरीके से राउंड मान सकते हैं, ठीक है। तो अर्थ पे कोई भी वाटर बॉडी होगी उसकी एक्चुअल शेप कैसी हो सकती है, ओनली कॉन्वेक्स हो सकती है, कॉनकेव नहीं हो सकती, ठीक है ना। तो ऑलवेज क्या होगा, कॉन्वेक्स शेप जो होगी उसमें ज़्यादा हीट आएगी क्योंकि इसका एटमो सॉरी इसका जो ओपन एरिया है वो क्या है, ज़्यादा है, ठीक है। ओपन एरिया ज़्यादा है तो ये ज़्यादा सनलाइट इसमें आ सकती है, ज़्यादा सनलाइट आएगी तो वाटर का टेम्परेचर बढ़ेगा आपके पास, और वाटर का टेम्परेचर अगर बढ़ेगा तो आपके पास जो Evaporation रेट है वो भी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपके पास, कॉन्वेक्स वाटर सरफेस हो जाएगा। देखो कॉनकेव वाटर सरफेस तो मिल ही नहीं सकती किसी वाटर बॉडी में, ये चीज़ तो पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है। फ्लैट और कॉन्वेक्स में देखना था, क्लियर। तो ऑप्शन या सॉरी क्वेश्चन नंबर एट का आंसर क्या हो जाएगा आपके पास, ऑप्शन नंबर ए, ठीक। नाइन्थ क्वेश्चन देखते हैं, ये क्या बोल रहा है आपका, if pan evaporation is E P and actual evaporation is E then इनके बीच में क्या रिलेशन होगा। देखो इसको समझने के लिए मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ। ये मानिए कि ये है मेरे पास कोई एक नेचुरल वाटर बॉडी, ठीक है, ये है मेरे पास एक नेचुरल वाटर बॉडी और इसके साइड में मैंने क्या रख रखा है, एक पेन रख रखा है। ये है मेरे पास पेन जिसका कि अपन Evaporation मेजर करते हैं, ठीक है। अब ये जो पेन है इसका Evaporation क्वेश्चन में दिया हुआ है ई पी, और ये जो मेरे पास नेचुरल वाटर बॉडी है इसका Evaporation दिया हुआ है आपको ई। पहली बात क्या कि जो पेन होता है वो बना हुआ होता है आपका मेटल का, और जो आपकी वाटर बॉडी है इसके आसपास क्या होती है, नेचुरल सॉइल होती है, ठीक है। अब आप सभी को पता है कि जो मेटल होती है उसकी हीट कंडक्टिविटी नेचुरल सॉइल से क्या होती है, ज़्यादा होती है। तो अगर सेम टेम्परेचर में रखूं तो मेटल का टेम्परेचर ज़्यादा बढ़ेगा, मेटल ज़्यादा गर्म होगा as compare to natural soil, ठीक है। दूसरी बात क्या कि नेचुरल सॉइल जो है अपनी वो वैसे भी पानी की वजह से सैचुरेटेड है, तो उसका टेम्परेचर इतना ज़्यादा बढ़ नहीं पाता है, ठीक है। तो आप यहाँ पे आसानी से बोल सकते हैं कि अगर मैं एक छोटा पेन रखता हूँ मेटल का बना हुआ, तो उसमें जो वाटर है उसका टेम्परेचर ज़्यादा बढ़ जाएगा as comparison to natural water body, ठीक है। समझ रहे हो आप इस बात को। तो अगर टेम्परेचर ज़्यादा बढ़ेगा पेन का तो इसमें से जो Evaporation हो रहा है ई पी वो भी क्या होगा, ज़्यादा होगा, और जो मेरा नेचुरल वाटर बॉडी है उसका जो Evaporation होगा वो पेन के कंपैरिजन में क्या होगा, कम होगा। तो यहाँ से अपने पास कौन सा रिलेशन आ जाएगा, E P is greater than E, ठीक है। एक्चुअल Evaporation किसके बारे में बताता है आपको, नेचुरल वाटर बॉडी के बारे में बताता है, ठीक है। तो नाइन्थ क्वेश्चन का आपके पास आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। क्लियर है, समझ में आ गई होगी बात। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर आपका टेन। क्वेश्चन नंबर टेन क्या बोल रहा है आपको, the salinity of water. Option है आपके पास reduce the evaporation, increase the evaporation, does not affect evaporation and D first reduce and then increase. अब देखते हैं, आपको मैंने ये बताया था जब फैक्टर बताए थे आपको Evaporation को अफेक्ट करने वाले, तो मैंने आपको ये बात बताई थी कि अगर मेरे वाटर में साल्ट की परसेंटेज बढ़ती है, साल्ट की परसेंटेज बढ़ने का मतलब है उसकी सैलिनिटी क्या हो रही है, बढ़ रही है। सैलिनिटी क्या हो रही है उसकी, बढ़ रही है। अगर साल्ट की कंसंट्रेशन बढ़ती है, साल्ट की परसेंटेज बढ़ती है, तो Evaporation की रेट क्या हो जाती है मेरे पास, कम हो जाती है, ठीक है, क्लियर। और इसके बीच में एक रिलेशन भी है, वो क्या है कि अगर मेरे वाटर की जो स्पेसिफिक ग्रेविटी है वो अगर वन परसेंट बढ़ती है तो ये Evaporation रेट में क्या कर देगी, एक परसेंट का डिक्रीमेंट कर देगी, ठीक है। ये याद रखना, इस पे भी क्वेश्चन एक बार पूछा जा चुका है, क्लियर। अगर वाटर की स्पेसिफिक ग्रेविटी वन परसेंट बढ़ती है, किसकी वजह से बढ़ रही होगी, ऑब्वियस सी बात है साल्ट की कंसंट्रेशन बढ़ रही होगी तभी स्पेसिफिक ग्रेविटी बढ़ रही होगी, ठीक है। तो अगर स्पेसिफिक ग्रेविटी वाटर की एक परसेंट बढ़ेगी तो वो Evaporation रेट को एक परसेंट कम कर देगी, क्लियर है। और ये जो चीज होती है ये वैलिड होती है कब तक, जब तक स्पेसिफिक ग्रेविटी आपकी वन पॉइंट थ्री से कम रहती है। अगर स्पेसिफिक ग्रेविटी वाटर की वन पॉइंट थ्री से ज़्यादा हो जाएगी तो ये जो रिलेशन है ये आपका वैलिड नहीं रहेगा, ठीक है, क्लियर। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आपका इलेवन क्या बोल रहा है आपसे, the most suitable chemical which can be applied to the water surface for reducing evaporation is. अब देखो Evaporation कोई अच्छा प्रोसेस नहीं होता हमारे पास, वाटर क्या होता है Evaporation में लॉस्ट होता है। तो Evaporation लॉस को रोकने के कुछ प्रयास किए जाते हैं, कुछ तरीके देखे जाते हैं। उनमें से जो सबसे सुटेबल तरीका रहता है अपने पास वो क्या रहता है कि एक स्पेसिफाइड केमिकल्स होते हैं, उनका क्या कर देते हैं अपन वाटर बॉडी के ऊपर छिड़काव कर देते हैं, ठीक है। जैसे कि ये मेरे पास कोई वाटर बॉडी है, इसमें यहाँ तक पानी भरा हुआ है मेरा, तो मैं क्या कर दूंगा, एक सर्टेन केमिकल होता है उसका क्या कर दूंगा, इसके ऊपर छिड़काव कर दूंगा।
ठीक है। और ये जो केमिकल होता है ये क्या करता है, इस वाटर के ऊपर एक पर्टिकुलर लेयर बना लेता है, ठीक है। और ये जो लेयर होती है ये इस टाइप की होती है, ना तो ये अपने आप डिस्ट्रॉय होती है, और अगर इसको डिस्ट्रॉय कर दिया गया तो ये अपने आप वापस से जुड़ जाती है, ठीक है। और ये जो सर्टेन केमिकल होते हैं इनमें मेनली यूज लिए जाते हैं आपके पास, पहला होता है सिटाइल एल्कोहल, सिटाइल एल्कोहल, और दूसरा होता है आपके पास एसिटिल एल्कोहल। ये दो केमिकल ज़्यादातर यूज लिए जाते हैं, ठीक है। ऑप्शन देख लीजिए कौन सा मैच कर रहा है, मिथाइल एल्कोहल गलत बात, बी ऑप्शन सिटाइल एल्कोहल इसका आंसर हो जाएगा। तो ग्यारहवीं में आपका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। क्लियर। <clears throat> आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर बारह। क्वेश्चन नंबर बारह आपको क्या बोल रहा है, क्वेश्चन नंबर बारह आपको देखें यहाँ पे क्या बोल रहा है, एक सेकेंड। हाँ जी, the instrument use for measurement of wind speed. अभी थोड़ी देर पहले बताया था कि विंड स्पीड और डायरेक्शन को मेजर करने के लिए कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज में लेते हैं, that is anemometer. Clear. Next question देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या है, Evaporation फ्रॉम वाटर सरफेस। आपके पास दिए हुए हैं इसमें चार option, increase with humidity, B है आपके पास decrease with wind speed, C है आपके पास proportional with deficit of vapour pressure, और डी है आपके पास increase if there is salinity और पॉल्यूशन। तो देखो सैलिनिटी वाला ऑप्शन या केस तो अभी हमने देखा था, जैसे जैसे सैलिनिटी बढ़ती है Evaporation रेट क्या हो जाती है, कम हो जाती है। तो डी ऑप्शन तो मेरा अभी कट हो गया, क्लियर है। और देखते हैं, आपके पास एक डाल्टन इक्वेशन होती है Evaporation की, क्या होती है, डाल्टन इक्वेशन होती है। ये क्या बताती है आपको, Evaporation रेट के बारे में एक कुछ बातें बताती है। और ये जो फॉर्मूला होता है ये क्या होता है आपके पास, C multiply by E S minus E A, ठीक है। सी यहाँ पे एक टाइप का कांस्टेंट होता है, ई एस होता है मेरे पास सैचुरेशन वाटर प्रेशर, और ई ए होता है मेरे पास एक्चुअल वेपर प्रेशर, ठीक है ना। सैचुरेशन वेपर प्रेशर आपका जनरली क्या होता है, फिक्स होता है, चेंजेबल क्या रहता है आपका, एक्चुअल वाटर वेपर प्रेशर रहता है, ठीक है ना। अब देखें यहाँ पे ह्यूमिडिटी बढ़ रही है, ह्यूमिडिटी आपकी बढ़ रही है, इसका मतलब क्या हो रहा है कि जो वेपर प्रेशर है एक्चुअल वाला वो क्या बढ़ रहा है आपका, ओ सॉरी, जो एक्चुअल वेपर प्रेशर है आपका वो क्या कर रहा है, बढ़ रहा है। और अगर एक्चुअल वेपर प्रेशर बढ़ रहा है तो ये वाली जो टर्म है मेरे पास इसकी वैल्यू क्या हो रही है, कम हो रही है। अगर इस टर्म की वैल्यू कम हो रही है मेरे पास तो यहाँ से क्या हो जाएगा, Evaporation की रेट भी कम हो जाएगी, ठीक है। तो अगर ह्यूमिडिटी बढ़ती है that means evaporation rate क्या हो जाएगी मेरे पास, डिक्रीज करने लग जाएगी। तो ऑप्शन ए क्या हो गया मेरे पास, गलत हो गया, ठीक है। बी ऑप्शन देखिए, विंड स्पीड के साथ क्या रिलेशन होता है। आप सभी को पता है कि अगर ये मेरे पास कोई वाटर बॉडी है, ठीक है, क्लियर, यहाँ की जो मेरे पास विंड है या मेरे पास यहाँ की जो एयर है उसमें क्या है, बहुत ज़्यादा ह्यूमिडिटी हो चुकी है, इसके जो पार्टिकल हैं, इसके जो स्पेस है पूरा की पूरा वो वेपर से भर चुका है, ठीक है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि अगर इस लेक में से Evaporation हो रहा है और इसके ऊपर वाला जो एयर है उसमें बहुत ज़्यादा वेपर हो चुकी है, ठीक है, तो ये वाली टर्म क्या हो जाएगी मेरे पास, डिक्रीज कर जाएगी और Evaporation रेट इसमें क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। लेकिन अगर यहाँ से कोई विंड पर्टिकुलर स्पीड पे आ रही है, ठीक है, तो वो क्या करेगी, इस वेपर वाली विंड को या वेपर वाली एयर को यहाँ से हटा देगी और उसकी जगह पे क्या आ जाएगी मेरे पास, नई एयर आ जाएगी, ठीक है। नई एयर आएगी, उसमें जो वेपर की परसेंटेज होगी वो कम होगी, ठीक है, तो Evaporation की रेट उस केस में क्या हो जाएगी आपके पास, बढ़ जाएगी। क्लियर है। तो आप समझे यहाँ से, अगर मेरे पास विंड स्पीड बढ़ती है, ठीक है, तो उस वजह से आपके पास जो Evaporation होता है वो इंक्रीज करता है, ना कि कम होता है, ठीक है। तो बी ऑप्शन क्या हो गया आपका यहाँ पे गलत हो गया, ठीक है। तीसरा देखिए, proportional with deficit of vapour pressure. Deficit of vapour pressure आपकी ये वाली टर्म क्या कर रही है, शो कर रही है। अगर ये वाली टर्म आपकी बढ़ती है तो Evaporation रेट भी बढ़ जाएगी, अगर ये वाली टर्म आपकी घट रही है तो Evaporation रेट भी घट जाएगी, ठीक है। तो Evaporation जो रेट होती है वो आपकी वेपर प्रेशर के डेफिसिट के क्या होती है, प्रोपोर्शनल होती है। तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। और डिटेल में आपको अगर फैक्टर देखने हैं जो कि Evaporation रेट को अफेक्ट करते हैं तो आप Hydrology की प्लेलिस्ट खोलिए और वहाँ पे आपको एक वीडियो मिल जाएगी जिसमें सारे के सारे फैक्टर को डिटेल में एक्सप्लेन किया गया है। क्लियर। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखिए आप, अगला क्या है आपके पास, Evaporation is a cooling process. आप सभी को पता होगा इसमें क्या होती है, हीट लिबरेट होती है आपकी, क्योंकि जो वाटर के पार्टिकल होते हैं वो स्पेसिफिक हीट लेके ही वेपर में कन्वर्ट होते हैं, ठीक है। तो हीट यहाँ पे यूज आ रही है ना, यूज आ रही है, that means क्या होगा यहाँ पे टेम्परेचर डाउन होगा, और टेम्परेचर डाउन होगा it means क्या है कि ये एक तरीके क्या है, कूलिंग प्रोसेस है। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर पंद्रह क्या बोल रहा है, vapour pressure in surrounding air at the time when evaporation process is stop is called. देखो अभी हमने डाल्टन इक्वेशन के बारे में पढ़ा था, क्या थी आपके पास, E is equal to C E S minus E A. Clear है। अब देखो यहाँ पे क्या बोला इसने कि ऐसा केस जब Evaporation प्रोसेस आपका स्टॉप हो जाता है, मतलब जो Evaporation रेट है आपकी वो क्या हो जाती है, जीरो हो जाती है। और Evaporation रेट आपकी जीरो कब होगी, जब ये वाली टर्म मेरी जीरो हो जाए, ठीक है। अगर मेरे पास ये वाली टर्म जो है E S minus E A ये जीरो हो जाती है, that means क्या हो जाएगा आपके पास, E S is equal to E A हो जाएगा, ठीक है। क्लियर है। तो इस केस में क्या हो जाएगा आपके पास, जो मेरे पास एक्चुअल वेपर प्रेशर है वो किसके बराबर हो जाएगा, सेचुरेशन वेपर प्रेशर के बराबर हो जाएगा। और यही आपसे इस क्वेश्चन में पूछा हुआ है, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन नंबर बी। क्लियर। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन क्या है, if relative humidity is increase of particular area then the rate of evaporation is. अभी थोड़ी देर पहले पढ़ा था, अगर मेरे पास रिलेटिव ह्यूमिडिटी बढ़ती है that means evaporation rate वहां पे क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन अगला देखिए, क्वेश्चन अगला आपको क्या बोल रहा है, सत्रह number question, if specific gravity of salt water is increase by one percent then evaporation rate is. अभी थोड़ी देर पहले आपको एक्सप्लेन की थी ये चीज़, क्या होता है अगर मेरे पास स्पेसिफिक ग्रेविटी एक परसेंट बढ़ती है तो ये Evaporation रेट को क्या कर देती है, एक परसेंट डिक्रीज कर देती है, ठीक है। और दूसरी बात, ये चीज़ कब तक वैलिड होती है, जब तक आपकी specific gravity one point three से कम हो। इससे ऊपर जाते ही ये जो प्रोसेस होता है या ये जो आपके पास रिलेशन होता है ये काम नहीं करता, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर एटीन देखें आप, एटीन क्वेश्चन आपसे क्या बोल रहा है, pan coefficient for I S pan is, ये होता है आपका zero point eight zero. Clear. देखो यू एस पेन जो होता है आपका, उसका पेन कोफिशिएंट होता है आपके पास जीरो पॉइंट सेवन जीरो। आपके पास जो कोलोराडो संकन पेन होता है उसका होता है आपके पास जीरो पॉइंट सेवन एट, और जो आपके पास I S pen होता है उसका पेन कोफिशिएंट होता है जीरो पॉइंट एट जीरो। याद रखना, और भी पूछे जा सकते हैं इसमें से, ठीक है ना। तो एटीन नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन नंबर डी। क्लियर। आगे चलते हैं question number nineteen. Question number nineteen क्या कह रहा है आपको, wind velocity is relate to elevation according to. अब देखो विंड वेलोसिटी और एलिवेशन का जो रिलेशन होता है जो कि मेयर इक्वेशन में काम आता है आपका, वो क्या होता है आपके पास V H is equal to K into H की पावर वन बाय सेवन। ये आपका क्या होता है, रिलेशन होता है, ठीक है ना। इसी रिलेशन के बिहाफ पे क्या होता है, आपकी विंड वेलोसिटी एलिवेशन के साथ चेंज होती है। क्लियर। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि h की पावर कितनी यूज में आ रही है, यहाँ पे वन सेवंथ यूज में आ रही है, तो इसी वजह से इस लॉ को बोला जाता है वन सेवंथ लॉ। इसे क्या बोलते हैं दूसरी लैंग्वेज में या दूसरी टर्म में, वन सेवंथ लॉ। और यही आपसे क्या पूछा गया है, क्वेश्चन में पूछा गया है, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा इसका option number B, one seventh law, ठीक। क्वेश्चन नंबर बीस देखें, relation between wind velocity and elevation height according to one seventh law is valid up to. तो आपको एक और बात बता दूं कि ये जो वन सेवंथ लॉ होता है ये आपका ओनली पाँच सौ मीटर एलिवेशन तक ही वैलिड होता है, ठीक है। इसके बाद इसकी वैलिडिटी क्या हो जाती है आपकी, खत्म हो जाती है। क्लियर। चलो एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछता हूँ, एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछता हूँ, एक सेकेंड, इसी चीज को लेके एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछता हूँ यहाँ पे कि जो वेलोसिटी होती है किसमें, मेयर इक्वेशन में, ठीक है। मेयर इक्वेशन में जो विंड की वेलोसिटी ली जाती है वो कितने मीटर पे ली जाती है, वाटर सरफेस से, ठीक है। वाटर सरफेस से कितने मीटर हाइट पे विंड की वेलोसिटी ली जाती है मेयर इक्वेशन में, आपको बताना है। क्लियर। कमेंट बॉक्स में आप मुझे बताएं।
देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका question number twenty one. Question number twenty one आपसे क्या कह रहा है, पढ़ें इसको। In measurement of evaporation by U S pan method a wooden base of fifteen centimetre height is use. अब देखो, जब आपको मैंने यूएस पेन मेथड बताया था तो उसमें बताया था कि एक आपके पास मेटल का पेन होता है स्पेसिफिक डायमेंशन का, और इस पेन को डायरेक्टली ग्राउंड सरफेस के ऊपर प्लेस नहीं किया जाता। इसको क्या करते हैं अपन, वुडन्स के ब्लॉक पे रखते हैं। ऐसे इस टाइप से क्या करते हैं, लकड़ी के टुकड़े होते हैं उनको सेट करके उन लकड़ी के टुकड़ों के ऊपर इसको रखा जाता है। इसका कारण क्या होता है, क्योंकि मैं ये चाहता हूँ कि जो मेरे पास हीट आ रही है वो क्या है, इसमें आसानी से सर्कुलेट हो सके, ठीक है, कि मतलब चारों तरफ से, टॉप से और साइड से ये क्या होता रहे, गर्म होता रहे, इवनली यूनिफॉर्मली गर्म होता रहे, ठीक है। अगर देखो इस पेन को मैं नीचे रख दूंगा ग्राउंड पे, तो यहाँ पे इसका क्या हो जाएगा, फ्री सर्कुलेशन जो है एयर का और हीट का वो रुक जाएगा। और दूसरा क्या हो सकता है कि ग्राउंड से ये हीट भी ले सकता है, ठीक है, क्योंकि मेटल का ही, मेटल की हीट कंडक्टिविटी अच्छी होती है, क्लियर ना। तो यहाँ पे इसी चीज़ से बचने के लिए क्या करते हैं अपन, वुडन के ब्लॉक काम में लेते हैं, जिससे कि क्या हो सकता है यहाँ पे हीट का जो सर्कुलेशन हो रहा है वो आसानी से हो सके, फ्री हो सके और यूनिफॉर्मली हो सके। दूसरी बात, यहाँ पे वुड का ही क्यों काम में लेते हैं, मेटल का क्यों नहीं लेते, क्योंकि वुड की जो हीट कंडक्टिविटी होती है वो क्या होती है, बहुत ज़्यादा ख़राब होती है। इसी वजह से जो ग्राउंड की हीट है, ग्राउंड की जो गर्मी है वो पेन तक नहीं पहुंच पाती है। अगर इसकी जगह मैं मेटल का ब्लॉक काम में ले लेता ना, तो जो ग्राउंड की हीट है वो कहाँ तक पहुंच जाती है, आपके पेन तक पहुंच जाती, और पेन में evaporation लिमिट से ज़्यादा हो जाता, या अपन जो चाहते हैं उससे ज़्यादा हो जाता। इसी वजह से क्या करते हैं यहाँ पे वुडन के ब्लॉक काम में लिए जाते हैं। क्लियर है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपके पास option number A. Important question है, देखो सारे के सारे जो पेन होते हैं उसमें यही चीज़ काम में ली जाती है, ठीक है ना। तो देखो evaporation वैसे भी छोटा सा आपका टॉपिक था, क्लियर, इससे इतने ही क्वेश्चन बनते हैं और इससे ज़्यादा क्वेश्चन ना तो आपसे पूछे जाएंगे और ना ही आ सकते हैं। क्लियर। इसके बाद अपन चालू करेंगे नेक्स्ट टॉपिक। तब तक के लिए धन्यवाद, हैविंग अ गुड डे। हो जा, बन रही है कड़ी।